हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, welcome to 1DAYEXAMTARGET। चलिए देखते हैं आज के अपने इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। फ्रेंड्स, यहाँ पर हम देखेंगे संस्कृत के कुछ चुने हुए बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चंस जो कि विभिन्न परीक्षाओं में पूछे जा चुके हैं, इसलिए ये और इम्पोर्टेंट हो जाते हैं। फ्रेंड्स, इससे पहले 60 क्वेश्चन संस्कृत के हमने आप तक पहुंचाए थे, आप उसे भी देख लीजिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे, बहुत ही सिलेक्टेड क्वेश्चन थे। फ्रेंड्स, वीडियो पसंद आए तो लाइक और कमेंट के थ्रू मुझे ज़रूर बताइएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा जिससे कि सभी की हेल्प हो सके। तो चलिए फ्रेंड्स, शुरू करते हैं आज का अपना क्वेश्चन। फ्रेंड्स, संस्कृत पे हमारा दूसरा वीडियो है, आपसे रिक्वेस्ट है कि पहले वीडियो को भी आप जरूर देखिएगा। 61 नंबर का क्वेश्चन, सुर भारती, देववाणी, गवार्ड भारती, ये सब किस भाषा के नाम है? संस्कृत भाषा के नाम है। 62, सबसे बाद का वेद कौन सा है? अथर्ववेद। सबसे प्राचीन वेद ऋग्वेद और सबसे बाद का है अथर्ववेद। नेक्स्ट है, संस्कृत भाषा के अध्ययन से किस साहित्य ज्ञान का लाभ होता है या साहित्य का ज्ञान होता है? संस्कृत भाषा के अध्ययन से किस साहित्य का ज्ञान होता है या किस साहित्य के ज्ञान का हमें लाभ प्राप्त होता है? प्राच्य साहित्य का। ठीक। नेक्स्ट है, संस्कृत भाषा का आधार प्राण क्या है? व्याकरण। संस्कृत में कितने वचन होते हैं? तीन, एक वचन, द्विवचन, बहुवचन। नेक्स्ट है, छात्रा में कौन सा वचन है? एक वचन। बालिका में कौन सा वचन है? बालक है, बालको, बालिका, बहुवचन है। ठीक है। काव्यों, महाकाव्यों में सारगर्भित वाक्यों को क्या कहते हैं? सूक्ति कहते हैं। ठीक है। नेक्स्ट है, दृशत शब्द का क्या अर्थ है? पत्थर। इंपॉर्टेंट है क्योंकि दृशत से पत्थर का आभास बिल्कुल भी नहीं हो रहा। नेक्स्ट, संस्कृत व्याकरण की दृष्टि से शब्द कितने प्रकार के होते हैं? दो प्रकार के होते हैं। ठीक। नेक्स्ट है, जो शब्द अपने अंत में स्वर रखते हैं उन्हें क्या कहते हैं? अजंत या स्वरांत। अभी हमने कहा था सब दो प्रकार के होते हैं, तो एक अजंत या स्वरांत हो गया, दूसरा है, अब जैसे आगे आपको मिल जाएगा राम, कृष्ण, हरि, लता कैसे शब्द हैं? स्वरांत, क्योंकि इनके अंत में स्वर आ रहा है। जिन शब्दों के अंत में व्यंजन होता है वे क्या कहलाते हैं? हलंत या व्यंजनांत। ठीक है। नेक्स्ट है, दिश, वाक, सरित किस प्रकार के शब्दों के उदाहरण हैं? हलंत शब्दों के। नेक्स्ट है, संस्कृत में लिंग कितने प्रकार के होते हैं? संस्कृत में लिंग तीन प्रकार के होते हैं, पुल्लिंग, स्त्रीलिंग, नपुंसकलिंग। लेकिन हिंदी में दो होते हैं, पुल्लिंग और स्त्रीलिंग। नेक्स्ट है, सदैव में कौन सी संधि है? वृद्धि संधि, सदाधन एव। नेक्स्ट क्वेश्चन, यथाशक्ति में कौन सा समास है? यथाशक्ति में अव्ययी भाव समास है। अव्ययी भाव समास से बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इंपॉर्टेंट है। दोनों पदों की समानता किस समास में होती है? द्वंद्व समास में दोनों पदों की समानता होती है। नेक्स्ट, द्वंद्व समास जैसे माता पिता, राजा रानी, ठीक है। नेक्स्ट है वृक्षात पर्णानि पतन में वृक्षात में कौन सी विभक्ति है? वृक्ष से पत्ते गिरते हैं, अलगाव का बोध हो रहा है, तो इसमें है पंचमी विभक्ति। क्लियर है? क्वेश्चन, जो शब्द संज्ञा और सर्वनाम की विशेषता बतलाते हैं उन्हें क्या कहते हैं? संज्ञा और सर्वनाम की विशेषता बताने वाले शब्दों को कहते हैं विशेषण। प्रत्यय कितने प्रकार के होते हैं? अगला क्वेश्चन है, दो प्रकार के। धातुओं में, अगला क्वेश्चन है, धातुओं में जोड़े जाने वाले प्रत्यय को क्या कहा जाता है? कृत प्रत्यय। अब दोनों प्रकार आगे आप इस तरीके से देखते चलें क्वेश्चन के रूप में। संज्ञा, सर्वनाम, क्रिया और विशेषण में लगाए गए प्रत्यय को क्या कहा जाता है? तद्धित प्रत्यय। ठीक है, तद्धित प्रत्यय, तद्धित प्रत्यय। नेक्स्ट है, राजानों में कौन सा वचन है? राजानों में द्विवचन है। अगर पूछी गई विभक्ति कौन सी है तो प्रथमा विभक्ति। आपको रूप याद करना पड़ेगा, इस टाइप के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। अलिखत में कौन सा लकार है? अलिखत में लंग लकार है, आज से पता चल रहा है। नेक्स्ट है, आधुनिक आर्य भाषाओं का उद्भव किससे हुआ है? संस्कृत से। नेक्स्ट है, भू धातु का लट लकार प्रथम पुरुष बहुवचन क्या है? भवंत। इसके लिए आपको सारे रूप याद करने पड़ेंगे। ऐसे क्वेश्चन पूछे जाने की संभावना है। दर्विका का अर्थ क्या है? दर्विका का अर्थ गोभी है। इससे पहले हमने अभी दैनिक जीवन में प्रयोग होने वाले 105 शब्दों की संस्कृत में मीनिंग बताई है। लड़ाई में कौन सी संज्ञा प्रयुक्त है? भाववाचक संज्ञा। नेक्स्ट है, भाषा शब्द संस्कृत के किस धातु से बना है? भास धातु से बना है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा गया एग्जाम में है, स्वागत में कौन सा उपसर्ग प्रयोग हुआ है? सु उपसर्ग प्रयोग हुआ है। उपसर्ग प्रत्यय बहुत इंपॉर्टेंट है, आप इन्हें तैयार कर लीजिएगा। नेक्स्ट है, संस्कृत भाषा की लिपि क्या है? देवनागरी लिपि है। संपूर्णानंद संस्कृत विश्वविद्यालय कहाँ स्थित है? ये वाराणसी में स्थित है। महर्षि पाणिनि संस्कृत एवं वैदिक विश्वविद्यालय कहाँ स्थित है? उज्जैन में। बहुत इंपॉर्टेंट, मुद्रा राक्षस की रचना किसने की? विशाख दत्त ने। बहुत इंपॉर्टेंट, कुमार संभवम की रचना किसने की? कालिदास ने। विशाख दत्त भी बहुत इंपॉर्टेंट, कई बार एग्जाम में पूछा गया है। अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, मेघदूत की रचना किसने की? कालिदास ने। कुमार संभवम भी कालिदास, मेघदूत भी कालिदास ने। हर्षचरितम के रचयिता कौन है? हर्षचरितम बाणभट्ट ने लिखी। ठीक है, important, very very important question है ये। 98 नंबर क्वेश्चन, नागानंद के रचयिता कौन है? हर्षवर्धन। अर्थशास्त्र के रचयिता कौन है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, बहुत पूछा जाता है, कौटिल्य। मृच्छकटिकम के रचयिता कौन है? शूद्रक।
सारे इंपॉर्टेंट हैं। रघुवंशम के रचयिता कालिदास। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, सभी जितने रचयिता हैं हिंदी में भी कभी कभी पूछा जाता है, संस्कृत तो पूछा ही पूछा जाता है। तो फ्रेंड्स ये रहे संस्कृत के बहुत ही सिलेक्टेड एग्जाम में पूछे हुए क्वेश्चन। आपको कैसे लगे मुझे लाइक और कमेंट के थ्रू जरूर बताने की कोशिश कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, बस जिससे कि सभी की हेल्प हो सके। पढ़ते रहिए, मेहनत करते रहिए। मिलते हैं फिर एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए good bye and take care, thank you.